नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel India world 360 में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका दोस्त होस्ट अनुराग। देखिए, कार्वी लेटेस्ट अपडेट है, आज शनिवार है तो मैंने बोला था आपसे कि शनिवार को अपडेट करेंगे। देखिए, और बेहतरीन अपडेट है कार्वी को लेके, और अपडेट जिस तरीके से है मैं बीच में अपडेट भी आपको करूंगा, लेकिन बहुत सारे लोगों के सवाल हैं। देखिए, कमेंट का जवाब मैं नहीं दे पाता हूँ, रीज़न क्या है, कुछ वर्क में थोड़ा सा बिजी रहता हूँ, इसलिए मैं सारे सवालों का जवाब उठा के वीडियो में ही डाल देता हूँ। तो सवालों का जवाब भी देते चलेंगे और बीच में अपडेट भी करेंगे, तो इसलिए बिल्कुल भी वीडियो को, को स्किप मत करिएगा, क्योंकि फिर अपडेट आपका छूट जाएगा। दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट हैं आपके लिए। तो फिलहाल देखिए, पहला जो क्वेश्चन है राजबल्लभ जी का है, एनएससी सेबी को भी जेल हो सब मिले। बिल्कुल सही बात है सर, अब इस पे तो कार्रवाई होनी चाहिए। आगे वेंकटेश जी का, I have transferred my Karvy account to IFL, congratulation sir, बधाई हो कि आपके स्टॉक यदि ट्रांसफ़र हो गए आईएफएल में तो। आ, फिर मसूद अख्तर जी का क्वेश्चन है कि एसआर स्टील का क्या होगा, मेरे पास कुछ शेयर हैं, इस पर भी कोई आ, कुछ बताइए। देखिए मसूद सर, एसआर स्टील को डीलिस्ट हो चुकी है कंपनी, क्योंकि इनके ऊपर बयालीस हज़ार करोड़ का कर्ज था। मित्तल ग्रुप और निप्पॉन स्टील ने इसको एक्वायर किया है। हो सकता है रिलिस्ट में मिले आपको कुछ शेयर इन फ्यूचर, लेकिन बयालीस हज़ार का करोड़ था, बयालीस हज़ार करोड़ का कर्ज होने की वजह से अब ये बिक तो चुकी है कंपनी। देखिए क्या होता है इन फ्यूचर, जो भी होगा मैं आगे अपडेट करूंगा, लेकिन आप जब कमेंट करेंगे तो। आगे अनिल गुप्ता जी का nice information, thank you sir. आ, फिर आगे है सर, शेयर ट्रेडिंग रिकमेंडेशन गलत लोग देकर इन्वेस्टर को फंसा देते हैं, कोई विश्वसनीय निष्पक्ष टिप्स देने वाला बताइए। सर मैं क्या बताऊं, लेकिन मैं खुद लोगों को स्टॉक के बारे में बताता हूं। बस एक ही चीज़ है, मैं बहुत सारे लोगों की पोर्टफोलियो मैनेज करता हूं, और यदि आप चाहते हैं कि आप सभी की पोर्टफोलियो में मैनेज करूं तो मैं फ्री ऑफ कास्ट करता हूं, मेरा कोई चार्ज नहीं होता। बस एक ही चीज़ है, मेरा नंबर आप ढूंढ लीजिए मेरी साइट्स, मेरे चैनल पे, वही बस एक आपके लिए टर्म्स ऑफ कंडीशन है। दूसरी चीज़ और टर्म्स ऑफ कंडीशन ये है कि आ, नंबर मैं बता भी दूंगा, आप कमेंट करोगे तो। और सबसे बड़ी चीज़ है कि मेरा सिर्फ यही कहना है कि मेरा जो इन्वेस्टमेंट करने का और कराने का तरीका कुछ अलग होता है, तो क्योंकि मेरे खुद की पोर्टफोलियो में अस्सी परसेंट स्टॉक फ्री हैं। अब आप सोचोगे अस्सी परसेंट स्टॉक फ्री कैसे हो जाएंगे, तो जब आप मेरे वीडियो को देखेंगे, जितनी मैंने स्टॉक पे वीडियो बनाई है, चाहे वो अच्छे बहुत अच्छी क्वालिटी के स्टॉक पे वीडियो मैंने बनाई है और penny stock पे भी बनाई है जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, जिन्होंने बहुत अच्छा रिटर्न दिया, आप जाके प्लेलिस्ट में जाके आप देखो। जब आप वीडियो मेरी स्टॉक पर देखेंगे तभी आपकी मैं पोर्टफोलियो मैनेज कर पाऊँगा, तभी आप मुझे समझ पाएंगे कि मैं किस तरीके से इन्वेस्टमेंट कराता हूँ और कैसे प्रॉफिट दिलाता हूँ। तो फिलहाल मैं भी आपको पोर्टफोलियो मैनेज कर सकता हूँ। आप यदि नंबर चाहते हैं आप सभी लोग की जो भी की पोर्टफोलियो मैनेज कराना, तो मेरा नंबर है eight nine two four zero four zero four four seven. अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं, customer service multiply multiple time only assurance no action.
देखिए कस्टमर की सर्विस अब तो कार्वी की तरफ से नहीं मिलने वाली है क्योंकि ये सारी चीज़ें अब ख़त्म होने वाली है। आशा शर्मा जी का क्वेश्चन है, please keep updating, thanks and regards. Thank, मैं अपडेट करता रहूँगा। आगे है किशोर, किशोर जी का सवाल, प्लीज़ सर हम आईडीबीआई डीप डिस्काउंट बॉन्ड लिया, लिए थे, सॉरी इन्होंने आईडीबीआई का डीप डिस्काउंट बॉन्ड लिया था 2002 में, उसके बाद आज तक रिटर्न नहीं मिला है और कोई भी आईडीबीआई बैंक जवाब नहीं दे रहा है, तो आप बताइए कि हम क्या करें और कहाँ जाएं। देखिए एक ही चीज़ है, आईडीबीआई का आपने बॉन्ड फंड लिया था तो उसमें आपको सीधा सीधा यदि ब्रांच की तरफ से जवाब नहीं मिल रहा है तो आप सीधा SEBI को कंप्लेन करें, ईमेल करें और अपने बॉन्ड को स्कैन करके भेजें भी, ठीक है ना। SEBI SEBI ये सारी चीज़ें देखती है, आप SEBI को कंप्लेन करें। आगे राजेश कुमार जी का, please give Yes Bank future. देखिए यस बैंक का फ्यूचर अच्छा है सर राजेश सर, बस यही है कि अब दस रुपये मैंने बोला भी, यस बैंक पे भी मैंने वीडियो बनाया, मेरे भी पास कुछ क्वांटिटी है और दस रुपये पच्चीस पैसे तक आते हैं तो आप एवरेज ज़रूर करिए और स्टॉक यदि आप दिसंबर तक होल्ड कर सकते हैं तो होल्ड करिए, बीस रुपये तक का मुझे लगता है कि टारगेट दिखा सकता है, क्योंकि बेहतर हो रहा है। पहले क्या था, गाड़ी भी अच्छी नहीं थी और चलाने वाले भी अच्छे नहीं थे। आज के टाइम में क्या है, गाड़ी भी बहुत बेहतरीन हो चुकी है, उसको चलाने वाले मैंने जो मैनेजमेंट के लोग हैं वो भी बेहतर है, तो गाड़ी लंबी दूरी तक जाएगी। आगे है question, thanks for information, welcome sir. आगे question, how will I get my share held in demat account in CDSL. आप कहते देखिए सर, सीडीएसएल को आप कॉल कर लीजिए, आपको पता चलेगा कि डीमेट अकाउंट में शेयर है कि नहीं है। उनको अपना पैन नंबर भी बता देंगे तो आपको पता चलेगा। सीडीएसएल का नंबर आप गूगल से निकाल लीजिए। आगे क्वेश्चन है, कार्वी फाइनेंस पर भी एफआईआर होनी चाहिए, मेरे सिविल स्कोर में फेक गोल्ड लोन का ओवरड्यू दिखा रखा है, बहुत ही फ्रॉड कंपनी है ये सभी। बिल्कुल सर है ही, और आपको अशोक जी खुद जाके एफआईआर कर देना चाहिए, आप दूसरे से उम्मीद क्या कर रहे हैं, आपको खुद करना चाहिए सर। और आके आर के बवेजा क्या है, can you help in filling the claim. देखिए सर बवेजा जी बहुत लेट हो चुका है, अब क्लेम एक्सेप्ट नहीं हो रहा है। और एक और है क्वेश्चन अशोक जी का, ग्रुप में ग्रुप में कोर्ट में जाओ। सर ग्रुप में कोर्ट में बिल्कुल जाना चाहिए, मैं तो पहले से चिल्ला रहा हूँ, लेकिन लोग अब आप लोग जैसा जो भी करें। आगे अशोक साहू जी ही बोल रहे हैं, सर कार्वी डीमेट अकाउंट में पैंतालीस हज़ार के शेयर हैं, I F L I F L में D L F share show नहीं हो रहा है, सर हेल्प मी। सर इसमें मैं आपकी हेल्प कैसे कर सकता हूँ, बस एक ही चीज़ है सर कि ये स्टॉक आपके डीमेट में है या पूल में है, पहले ये आप चेक कर लो। आप अपने जो डिपॉजिटरी है सी डी एस एल या एन एस डी एल उसमें कॉल कर लीजिए और पूछ लीजिए कि भाई क्या डी एल एफ के मेरे शेयर वो आ, पूल में है या डी आ, उसमें डीमेट अकाउंट में। यदि डीमेट अकाउंट में होंगे तो ऑटोमेटिक वो ट्रांसफ़र हो जाने चाहिए, मुझे लगता है पूल में होंगे। आगे क्वेश्चन है सर मेरे पास मेरा पैसा नहीं मिला, सर क्लेम करना चाहिए था। आगे फिर क्वेश्चन है सर आपको कांटेक्ट किया था, आपने हेल्प नहीं किया, मेरे कार्वी में डीएलएफ शेयर 104 शेयर हैं होल्डिंग में कि पूल में सर, बट हेल्प मी। सर ये मैं नहीं बता पाऊंगा सर, आप अपने डिपॉजिटरी को फ़ोन कर सकते हैं सर, मैं आपको गाइड कर सकता हूँ बस। डिपॉजिटरी ये आपको बताया कि अब आपका अकाउंट डी सी डी एस एल में खुला है, एन एस डी एल जिसमें खुला, आप उनको कॉल कर लीजिए, वो बता देंगे। सर पी एस सी एल पर भी एक वीडियो बनाई सर, दो बार आपका आ चुका है, मैं ज़रूर आगे कोशिश करूँगा। सर पूल में जो स्टॉक हैं क्या एक्सेस डायरेक्ट में ट्रांसफ़र हो रहा है? नहीं होगा सर, पूल वाले स्टॉक कैसे ट्रांसफ़र हो जाएंगे, पूल वाले स्टॉक प्लेज रखे गए हैं। I am आगे हैं संजय पाटिल जी का, I am not getting Excel report of capital gain tax, what to do, talk to Can Fintech customer service multiple times only assurance no. Sir आप अपने जिस सिटी में रहते हैं वहाँ पे भी के फिनटेक का ब्रांच है, वहाँ पे भी जाके आप अपनी क्वेरी क्लियर कर सकते हैं सर। फिलहाल जो आगे अब आपको बता दें अपडेट जो है, कार्वी के खिलाफ दो और नॉन अवेलेबल वारंट इशू हो चुके हैं, सी पार्थसारथी जेल में ही है। 6 सितंबर को आगे की पेशी उनकी है, इसी 6 सितंबर को उनको आगे कोर्ट में फिर पेश करना है और उनकी रिमांड डेट 3 दिन की और बढ़ी है। तो इनके ऊपर ज़बरदस्त जो है एक तरीके से एक्शन लिया जा रहा है और यहाँ पे पुलिस, हैदराबाद पुलिस पूरी कार्रवाई कर रही है और बहुत कड़ा रुख अपनाते हुए आगे बढ़ रही है। और ये सिर्फ देखिए निवेशकों की वजह से नहीं हो रहा, अब ये बैंकों की वजह से हो रहा है, क्योंकि बैंकों का पैसा जा रहा है ना, तो इसकी वजह से अब हो रहा है। निवेशकों का अभी तक कौन सुना था। तो यही है मेन अपडेट कि अभी इनके ऊपर शिकंजा लगातार कसता जा रहा है। दो एफ I R और हो चुकी है, एच डी एफ सी की तरफ से हो चुकी है और नॉन अवेलेबल वारंट है, मतलब कि एक से जमानत लेंगे तो दो में फिर जमानत इनको लेनी पड़ेगी और इनकी जमानत अभी नहीं हो पा रही है। अगला छः तारीख को और इनकी रिमांड डेट अभी बढ़ी है, ये कोर्ट में पेश हुए थे तो इनको तीन दिन की और न्याय न्यायिक हिरासत में इनको रखा गया, इनको रिमांड पे लिया गया, पूछताछ के लिए टाइम इनसे बढ़ा दिया गया है। कोर्ट कोर्ट के द्वारा पुलिस ने कहा था कि हमें टाइम चाहिए हिरासत में लेके कि इनसे पूछताछ करने के लिए, तो कोर्ट ने इनको, इनको जो है तीन दिन का और आगे जो है रिमांड में रखा है। छः सितंबर को अगली पेशी है, अब छः सितंबर को देखिए क्या होता है। आगे जो क्वेश्चन है sir ji, most customer stock lying in pool and nice plus refund the claim towards so many reason. देखिए हाँ बिल्कुल सर, जब आपने क्लेम किया होगा तो बहुत रीज़न बता के ये आ, क्लेम आपका नहीं किए हैं, ये ऐसा हुआ ऐसे भी मैं कई लोगों के साथ में, लेकिन अपना आप डॉक्यूमेंट रखिएगा, सारा कुछ भी इन फ्यूचर हो सकता है काम आए। आगे sir please keep updating, you are do doing great work, thank you sir, मैं आगे अपडेट करता रहूँगा। Sir my demat account is in Karvy and in N S D L settle statement is showing your account suspend for डेब्ट, what do next. Sir N S D L से आप कॉल कर लीजिए, उनसे पूछ लीजिए कि क्या रीज़न है, क्योंकि एन एस डी एल वाले ही ये बता पाएंगे। एन एस डी एल का नंबर आपको गूगल पे मिल जाएगा।
फिलहाल यदि आपको वीडियो पसंद मेरी आती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाता, लेकिन हाँ थोड़ा सा मेरे लिए थोड़ा सा मजबूती मिलती है, मुझे अच्छा लगता है आप जब लाइक करते हो। और प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आगे भी मैं जो वीडियो बनाऊँ आपको मिल सके। मैं स्टॉक पर भी आपको भी बीच में बहुत सारे अच्छे स्टॉक में मैं वीडियो देने वाला हूँ। और जितने मैंने पिछले लक्ष्मी ऑर्गेनिक को मैंने बताया था दो सौ चौंसठ रुपये पे भी, जो अभी पिछले सैटरडे को भी उसने दस परसेंट का परसेंट लगाया है, तो आप सारी वीडियो देखिए, चेक करिए कि मैं कैसे लोगों को अपडेट करता हूँ, स्टॉक के बारे में बताता हूँ, मेरी मैं किस तरीके से मेरी प्लानिंग कितनी बेहतर होती है, फिर आप मेरे भरोसा करिए, फिर अपनी पोर्टफोलियो मैनेज कराइए। आगे क्वेश्चन है, please keep updating, thanks and regards. Thank you sir. Sir share trading, चलिए ठीक है, ये हो गया है। Thanks for update sir, thank you sir. Sir share share trading के रिकमेंडेशन गलत लोग देते हैं, इन्वेस्टर को फंसा देते हैं। बिल्कुल सर, मैंने आगे अभी बता दिया है। आ, आगे क्वेश्चन है sir, I have transfer my, ये भी क्वेश्चन मैंने क्लियर कर दिया था। चलिए ठीक है, तो देखिए है क्या सर, एक और क्वेश्चन है कि सर मेरा कार्वी में अकाउंट में राजीव खुराना बिहाफ दो लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ तिरानवे में I F L के के कई चक्कर लगाया हूँ, वो बोले ट्रेस नहीं हो रहा है, हो रहा है सर, क्या करना चाहिए? देखिए ये जो पूल अकाउंट में होगा शेयर या पैसा आपका होगा, इसलिए ट्रेस नहीं हो पा रहा, ये I F L वालों की गलती नहीं है। फिलहाल आगे का क्वेश्चन है, कार्वी फाइनेंस पर भी, और नहीं ये तो मैंने बता ही दिया था सर। आगे पूल शेयर कब मिलेंगे सर? पूल शेयर तभी मिलेंगे जब कार्वी की तरफ से सारी चीज़ें सेटलमेंट हो जाएंगी तभी। आगे एक क्वेश्चन और है रविंद्र पुरी जी का, I have not receive the payment from N S D L, I have already lodge complain but they are saying these are before two hundred seventeen, now that I have do do I have to do. आपको क्या करना है? देखिए सर है क्या कि अब तो कुछ होने वाला नहीं है, जो भी कागज़ अपने पास आप रखिए और फिलहाल जब आगे सारी चीज़ें क्लियर होगी, शार्ट आउट होगी, तो आप अपना डॉक्यूमेंट दिखा के SEBI से अपना क्लेम ले सकते हैं, अपना पैसे ले सकते हैं, अपने स्टॉक ले सकते हैं। तो फिलहाल ये इस तरीके से बहुत सारे लोग कमेंट रहे हैं और अभी बहुत सारे लोग जिस स्टॉक पे आप चाहते हैं कि आपको क्या करना है, आगे क्या जानना है, तो आप कमेंट करिए, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। और स्टॉक पे मैं जो वीडियो बनाऊँ उसको आप देखें और अपनी पोर्टफोलियो मैनेज कराना चाहते हो, फ्री ऑफ कास्ट, कोई मुझे मेरा चार्ज नहीं है, आप मैनेज करा सकते हैं। फिलहाल वीडियो देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।